B.Ed स्कॉलरशिप और D.EL.Ed स्कॉलरशिप से रिलेटेड एक बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है और कुछ बच्चे ये सवाल पूछ रहे थे कि सर आप मुझे बताइए कि जो बच्चे BTC यानी D.EL.Ed का कोर्स कंप्लीट किया है और कोर्स कंप्लीट करने के बाद में B.Ed करने का सोचा है और B.Ed में एडमिशन लिया है, तो क्या B.Ed में एडमिशन करने के बाद में जो स्कॉलरशिप मिलती है तो क्या हम B.Ed का स्कॉलरशिप का लाभ उठा सकते हैं या नहीं। देखिए, इस सवाल को मैं बेहतर तरीके से मैं आपको समझाता हूं कि जो बच्चे D.EL.Ed का कोर्स किए हैं और D.EL.Ed कोर्स करने के बाद में D.EL.Ed में उन्होंने स्कॉलरशिप का लाभ उठाया था दोनों ईयर का, तो जो बच्चे D.EL.Ed करके D.EL.Ed का स्कॉलरशिप का जो लाभ है वो उस लाभ को उठा करके वो B.Ed करने का सोचा है और B.Ed में फिर एडमिशन करने के बाद में क्या वो B.Ed में स्कॉलरशिप का लाभ उठा पाएंगे या नहीं पाएंगे, ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न था जो कि मुझसे पूछा गया था। तो सोचे कि इसका एक वीडियो ही क्यों ना बना दिया जाए ताकि लाखों करोड़ों बच्चे इस सवाल से जो है कि घिरे हुए ना रहे और उन्हें अच्छी तरीके से समझ में आ जाए कि क्या जो बच्चे D.EL.Ed में एडमिशन करने के बाद में D.EL.Ed में स्कॉलरशिप का लाभ उठाने के बाद में वो B.Ed जो कर रहे हैं तो B.Ed में भी फिर उसे स्कॉलरशिप मिलेगा या नहीं मिलेगा, इस डाउट को क्लियर कर देता हूं। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद जमील सर और आप देख रहे हैं INDIAN ENGLISH SCHOOL FARKIYA। आपसे अनुरोध है कि अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देंगे ताकि महत्वपूर्ण जानकारी आपसे मिस ना हो पाए। तो चलिए इस महत्वपूर्ण प्रश्न को हल करते हैं। तो देखिए दोस्तों, अगर आपने D.EL.Ed कर लिया है यानी BTC D.EL.Ed अगर आपने कर लिया है, इसका कोर्स कंप्लीट कर लिया है और आप B.Ed करना चाहते हैं तो और अच्छी बात है, आप कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर प्रश्न है कि क्या आप स्कॉलरशिप का लाभ उठा पाएंगे या नहीं पाएंगे। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आपने D.EL.Ed में स्कॉलरशिप का लाभ नहीं उठाया था, मानिए कि आपने D.EL.Ed का कोर्स किया और उसमें आपने स्कॉलरशिप का फॉर्म नहीं भरा, आपने स्कॉलरशिप नहीं लिया, तो आप B.Ed में स्कॉलरशिप का लाभ उठा पाएंगे हंड्रेड परसेंट। लेकिन अगर आपने D.EL.Ed का कोर्स किया है और उसमें आपने स्कॉलरशिप का फॉर्म भरा था, आपको स्कॉलरशिप मिला था, तो आप B.Ed में स्कॉलरशिप का फॉर्म अगर भरेंगे तो आपको स्कॉलरशिप नहीं मिलेगा। ठीक है, यानी अगर आप D.EL.Ed में स्कॉलरशिप का लाभ उठाया था तो B.Ed में आपको स्कॉलरशिप का लाभ नहीं मिलेगा। अगर आपने D.EL.Ed में स्कॉलरशिप का लाभ नहीं उठाया है तो आपको B.Ed में स्कॉलरशिप का लाभ उठाने का मौका मिलेगा। तो I hope ये डाउट आपसे क्लियर हो गया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देंगे, हमारे चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।